नमस्कार, शनिवार का दिन सुबह का समय और क्वेश्चन आंसर का सिलसिला करेंगे आस्क बसंत, क्योंकि शनिवार के दिन हम क्वेश्चन आंसर करते हैं। बाजार के बारे में बात तो सोमवार को करते हैं। क्वेश्चन आंसर का सिलसिला में पहला क्वेश्चन जो है शिवात इल्स का है, बोल रहे हैं कि सर कौन सी कंपनी बढ़िया होती है खरीदने के लिए, high revenue growth company low margin के साथ कि low to average revenue growth company with high margin के साथ। देखो, रेवेन्यू Growth जो आपने पकड़ा है वो तो ठीक है, वो तो एक आपको रेवेन्यू तो एक पर्सपेक्टिव है ही देखने का। उसके बाद मार्जिन जो है that by itself is incomplete, inconclusive. अगर आप डी मार्ट को देखेंगे जो बहुत बढ़िया बिजनेस है, लो कॉस्ट प्रोड्यूसर है, उसका नेट मार्जिन चार साढ़े चार परसेंट का आता है। ऑन द अदर हैंड अगर आप पेज इंडस्ट्रीज़ को जो देखेंगे जो बहुत ही हाई ब्रांडिंग पावर के साथ, प्राइसिंग पावर के साथ स्टॉक है, उसका मार्जिन अगर आप देखेंगे नेट मार्जिन बारह तेरह परसेंट के लगभग आता है। इसका ये मतलब नहीं है कि पेज इंडस्ट्रीज़ बेटर कंपनी है डी मार्ट से, इसका ये मतलब नहीं है कि डी मार्ट ख़राब कंपनी है पेज इंडस्ट्रीज़ से, और न इसका ये मतलब है कि ये दोनों से बेटर कोई और कंपनी है जिसका मार्जिन ज़्यादा है इन दोनों से। मार्जिन मैंने बहुत बार बोला है is one factor that you have to see. Suppose आपका कोई यार्न का काम चलता है, कपड़े का काम चलता है, कोई भी सूता का काम आप करते हैं, आपका टर्नओवर 500 करोड़ है लेकिन आपका मार्जिन 1% है, तो ठीक है कोई बात नहीं, 500 करोड़ के ऊपर आप 1% कमा रहे हैं तो 5 करोड़ रुपए साल का कमा रहे हैं, 5 crore is the annual income that you are making out of that. लेकिन अब उसमें बात होती है कि 5 करोड़ कमाने के लिए आपके बिजनेस में 50 करोड़ रुपया लगा हुआ है, मतलब आपका return on that business is 10%, तो वो भी कोई खास बात नहीं हुई। तो लो मार्जिन के बाद भी बिजनेस अच्छा नहीं है। लेकिन अगर आप 500 करोड़ के टर्नओवर के बिजनेस पे 1% कमा रहे हैं, जो 5 करोड़ कमा रहे हैं, और आपका उस बिज़नेस में पैसा ही नहीं लगा हुआ है, क्योंकि आप इधर से ख़रीदते हैं उधर से बेचते हैं। एक आपने, अ, बीस हज़ार रुपये का एक हैंडसेट ख़रीदा है और उसी फ़ोन से इधर उधर उधर इधर आप करते रहते हैं, जो नॉर्मली ट्रेडर लोग करते हैं जैसा, तो उधार में ख़रीदा, कहीं और बेचा, उसका पेमेंट आया, इसको चुकाया, ये सब काम किया। तो आप देखेंगे कि सपोज़ अगर आपका ऑफिस स्पेस है, कुछ भी ले लेवा के अगर आप सोचते हैं 50 लाख रुपया लगाया, तो 50 लाख लगाकर even on a 1% margin on a 500 crore turnover you are making 5 crore. मतलब आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है, जो कैपिटल है, जो इक्विटी है, आपका पैसा लगा हुआ, उसके ऊपर आप 10 गुना कमा रहे हैं, मतलब 1000% का रिटर्न बन रहा है। तो एक्चुअली मार्जिन जो है, नेट मार्जिन जो है, वो हम लोग बहुत ही मतलब व्यापारी स्टाइल है समझने का कि मार्जिन क्या है, मार्जिन क्या है। अरे मार्जिन कुछ नहीं है भाई, रुपया कितना लगा है, लागत कितनी है बिजनेस में, पहले वो देखो। मार्जिन सिर्फ एक ही चीज़ होता है बिजनेस को देखने का। बहुत जन आते हैं नए बिजनेस का प्रपोजल लेकर, कल BM Meet में हमारे पास आए कुछ लोग, वो एक नया बिजनेस का प्रपोजल लेकर आए थे।
कि मोबाइल स्टोर का पूरा ऑल ओवर इंडिया वो महाराष्ट्र से स्टार्ट होते हुए उनको कोई प्रपोजल है कि वो खोलेंगे, धीरे धीरे दुकानें खोलेंगे चारों तरफ जहाँ मोबाइल हैंडसेट बेचेंगे। तो बात हो रही थी कि अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो उनका टोटल इन्वेस्टमेंट के ऊपर रिटर्न जो बन रहा था वो करीब करीब आपको 12 परसेंट, ग्यारह परसेंट, दस परसेंट का रिटर्न बन रहा था बेस्ट केस सिनारियो में। लेकिन मार्जिन जो था प्रोडक्ट के ऊपर आपको शायद 15 परसेंट भी मिल जाए, लेकिन अगर 12 परसेंट का ही रिटर्न बनता है तो आपको रिटर्न देखना है। जैसे विजय सेल्स है यहाँ पे ईस्ट वेस्टर्न इंडिया में, मोस्टली मुंबई में, महाराष्ट्र में विजय सेल्स करके है, जो हर जगह आप देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक सामान की रिटेलिंग करता है। अब वो बिज़नेस जब वायबल है जब वो उधार में ख़रीदता है, उसको जो प्रोड्यूसर है थोड़ा सा उसको क्रेडिट देता है, फिर वो यहाँ पे बेच देता है कैश में और नेगेटिव वर्किंग कैपिटल कर लेता है, मतलब बिज़नेस में पैसा ही नहीं लगा है। तो margin is just one point of the story. आपको मार्जिन के साथ देखना है कि पैसा कितना लगा है। हाँ, अगर मार्जिन ज़्यादा है तो बिज़नेस में आप ज़्यादा पैसा लगाकर सर्वाइव कर सकते हो। अगर मार्जिन कम है तो और उसके ऊपर बिज़नेस बोलता है कि इसमें इन्वेस्टमेंट करो, तब मुझे लगता है एक मुश्किल का काम है, वो काम नहीं करना चाहिए। कई बार हमारे यहाँ पे ये होता है कि हम एक बिज़नेस स्टार्ट करते हैं और बिज़नेस स्टार्ट करने के बाद हमें पता ही नहीं चलता कितना पैसा बिज़नेस में लगता रहता है। पाँच लाख डालो, दो लाख डालो, एक लाख डालो, धीरे धीरे घर में जितने मेंबर्स होते हैं सबके पैसे लग जाते हैं। कभी डीमोनेटाइजेशन आ जाता है तो आपको और पैसे मिल जाते हैं घर वालों के अंदर छुपाए हुए, वो भी आप लगा देते हैं बिजनेस में, हाँ मैं दे दूंगा, हाँ मैं दे दूंगा, हाँ मैं दे दूंगा, जिसको हम लोग बोलते हैं कि वो एक ऐसा पूल ऑफ मनी हो जाता है जहाँ पता ही नहीं चलता कितना पैसा खा रहा है वो आपका व्यापार। तो मोस्ट बिजनेसेस ऐसे होते हैं, इनएफिशिएंट मॉडल पे सेटअप होते हैं जहाँ पे मार्जिन भी कम होता है और cash guzzling capacity of the business is too high, मतलब बिजनेस में जितना पैसा डालो उतना कम होता है। कई बार आप अचानक आपको फ्राइडे आ गई, आपकी ट्रक आ गई, खड़ी है ट्रक, ट्रक वाले को पेमेंट करना है, जल्दी पैसा लाओ, जल्दी पैसा लाओ। ये नॉर्मल बिजनेसमैन के साथ ये बीमारी होती है, प्रॉब्लम होता है कि ट्रक खड़ी हो गई, अब उसका पेमेंट कहाँ से करेंगे, पहले पेमेंट करो। तो ये सब बिजनेस में आपको ये देखना पड़ेगा कि मार्जिन कहाँ है और मार्जिन से रिटर्न ऑन इक्विटी क्या बन रहा है। Now coming back to your question जो आपने बोला कि high revenue growth company with low margin और low to average revenue growth company with high margin. देखो, high revenue growth company with low margin bull market में बेस्ट केस है। Bull Market में एवरी वन चेजेस Growth, Growth चाहिए बस, Growth Growth Growth, Growth मिल जाए तो सब कुछ मिल गया ज़िंदगी में। अगर Growth नहीं मिला then there is a problem. Bear market में अगर आप आएंगे, ठंडे बाजार में अगर आप आएंगे, तो उस समय जैसे आपने लिखा कि लो मार्जिन या फिर लो टू एवरेज Growth के साथ हाई मार्जिन, तो बेयर मार्केट में हाई मार्जिन आपको चाहिए क्योंकि बेयर मार्केट में सस्टेन करना है आपके बिजनेस को, आपके बिजनेस को आगे जाते हुए ये देखना है कि किस ढंग से आपका व्यापार बढ़ सकता है, सिचुएशन ख़राब भी होगी तो। और हाई मार्जिन और लो मार्जिन में ये फ़र्क होता है, मार्जिन जब बोलते हैं तो हम नेट Profit Margin, मतलब सौ रुपये का सामान बेचा उसमें नेट घर में कितना आया, चार रुपये आया तो नेट Profit Margin चार परसेंट है। लेकिन अगर आप बेयर मार्केट में, अगर आप माहौल ख़राब है, इकॉनमी ठंडी है, जेन्युइनली ठंडी है इकॉनमी, तो आपको वो बारह तेरह परसेंट का मार्जिन भी आपको सर्वाइव कराएगा। आप थोड़ा खर्चा भी कर सकते हैं, थोड़ा सा अगर कॉस्ट स्ट्रक्चर भी आपका ऊपर नीचे हुआ तो आप सर्वाइव कर पाएंगे। अगर आप तीन परसेंट चार परसेंट मार्जिन से काम कर रहे हैं तो जैसे ही माहौल पलटेगा आपके हाथ से पैसा चला जाएगा, क्योंकि आप एकदम वेफर थिन मार्जिन में काम कर रहे हैं। जितनी जो हमारी आउटसोर्सिंग कंपनी है, जो बी टू बी जितनी होती है, वो सारी छोटी नेट Profit Margin में काम करती है। लेकिन डी मार्ट जैसे है, ग्रोसरी रिटेलिंग है, लेकिन वो बी टू बी नहीं है, फिर भी उसका नेट Profit Margin कम है, क्योंकि एसेट टर्न ज़्यादा है। वो गेहूं लाता है, कहीं से आटा लाता है, आटा बिक जाता है एक दिन में, वापस चला जाता है, फिर आटा आता है, फिर बिक जाता है, फिर चला जाता है। तो जिसको हम एसेट टर्न बोलते हैं कि कितने बार आप सामान को घुमाते हो अपने सिस्टम में। एक सपोज डी मार्ट की दुकान में एक बोरी आटा का पड़ा हुआ है और सामने कोई विजय सेल्स की दुकान में एक फ्लैट स्क्रीन टीवी पड़ी है पचास चालीस इंच की, तो चालीस इंच की टीवी जल्दी जाएगी बिकेगी कि आटा जल्दी बिकेगा? आटा ऑब्वियसली बिकेगा। तो आप उस आटे में थोड़ा कम मार्जिन, बहुत कम मार्जिन में भी काम करोगे, आपको पता ही आएगा जाएगा आएगा जाएगा। साल में आप आटे की बोरी कम से कम तीन सौ पैंसठ बार घुमा सकोगे, जितने दिन दुकान खुली रहेगी घुमा दो सकोगे। मतलब आज आई आटे की बोरी बिक गई, कल फिर आई, फिर बिक गई, फिर आई, फिर बिक गई। लेकिन अगर आप ऑन the other hand सामने वाले फुट पे जो विजय सेल्स है वो चालीस इंच का टीवी रखा है, उसको कम से कम हफ्ते भर वो टीवी सजा हुआ रहता है आपके बाहर के शोकेस के ऊपर, फिर भी कोई आता है, पांच आदमी पूछेंगे, तीन आदमी फ़ोन नंबर लेंगे, आप उनको फ़ोन करेंगे, उसके बाद एक कोई कन्वर्ट होगा। तो इसीलिए टीवी में मार्जिन ज़्यादा चाहिए, क्योंकि टीवी बिकने में धीरे धीरे बिकती है और आटे में बिकने में जल्दी बिकता है, इसलिए आप कम मार्जिन में भी काम कर सकते हो। तो Bull Market में always high growth, margin no one cares in a bull market. Bear market आता है तो लोग बोलते हैं भाई अब थोड़ी कुंडली दिखा तो कमाता कितना है, लड़का तो बढ़िया है, सब कुछ अच्छी बात है, लेकिन कमाई कितनी है ये बताओ। तो Bull Market और बेयर मार्केट में ये फ़र्क होता है और उसी ढंग से आपको देखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। हाँ सर, क्या Hospital Sector Secular Growth story है? बिकॉज मेरा सिक्सटी परसेंट होल्डिंग एक हॉस्पिटल कंपनी में है, उमटोर्ट वी बोल रहे हैं। देखो एक बात आप समझ लो, हॉस्पिटल जो है वो सालों साल चलेगी, नॉट बिकॉज लोग पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट पर एनम के स्पीड से बीमार पड़ेंगे, बट बिकॉज हॉस्पिटल का पेनिट्रेशन ज़्यादा होगा। जैसे जैसे हेल्थ इंश्योरेंस बढ़ेगा, आपकी इंश्योरेंस कंपनी आपको क्लेम देगी, तो आप बोलेंगे चलो यार इलाज कराना तो अस्पताल में जाके करा लेते, नहीं तो आदमी बोलता है अभी जाएंगे खर्चा लग जाएगा, पैसा कहाँ से आएगा। दूसरी बात है, जैसे लोगों की कमाई बढ़ेगी, लोगों के पास डिस्पोजेबल इनकम ज़्यादा आएगा, तो हेल्थ के ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे, कोई भी प्रॉब्लम आएगा इमीडिएटली एड्रेसेबल होगा। तो मुझे लगता है हॉस्पिटल बिजनेस बिटवीन fifteen to twenty four percent C A G R, मतलब डिपेंडिंग कौन सी कंपनी आपने लिया है, अगले तीन चार पाँच साल तक ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री में लगता है। और इसीलिए हम, हमारे Smallcase में भी और पीएमएस में भी हॉस्पिटल कंपनियां हम रखे हैं। हमें लगता है कि ये बिज़नेस जो है ये आगे जाते हुए और स्टेबल बिजनेस है ना, जहाँ मंदी होगी वहाँ तो हॉस्पिटल का धंधा और अच्छा होगा, बिकॉज लोगों का तबीयत ख़राब होगी, हाइपरटेंशन होगा, डायबिटीज़ होगी, तो आओ जी हमारे हॉस्पिटल आ जाओ। और तेज़ी में लोगों के पास पैसा ज़्यादा है, तो जहाँ थोड़ी सी कोई प्रॉब्लम आई, ओह मेरे सर में दर्द है, चलो चलो एम आर आई करा लो माथे का, तो वो भी हो जाता है। वैसे कराते नहीं है लोग, डॉक्टर बोल बोल के परेशान हो जाते हैं, लोग बोलते हैं नहीं नहीं अभी तो चल रहा है डॉक्टर साहब, आप ऐसी दवाई दे दीजिए, क्या ऐसे ही ठीक करा दीजिए, एमआरआई क्यों करना है, तो ये वाली बात होती है। एनीवे नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। जनक राणा बोल रहे हैं TV देखकर MTAR लिया था मैं। हाँ, वो ठीक है, TV में बोला होगा हाँ ले लो, वो दूसरी बात है, बट आपको खुद की एनालिसिस भी करना पड़ेगा, क्योंकि कंपनी के प्रमोटर जो है जब से आईपीओ लाए हैं, पहले दो तीन क्वार्टर तो बहुत अच्छा किए, मतलब डेब्यू टेस्ट अच्छा खेला, उसके बाद एक दो इनिंग्स अच्छी खेली, उसके बाद धीरे धीरे टाई टाई फिस हो गया MTAR. और MTAR तो क्या टाई टाई फिस हुआ, ये एक्चुअली बता भी रहे थे कि हम धीरे धीरे हम, हम, आ, हमारा ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री जो है नीचे आएगा, बट लोग उसको विश्वास नहीं किए, तो उस कारण। बट अभी का बाज़ार कुछ और है, अभी कंपनी रिजल्ट ख़राब देती है स्टॉक बढ़ जाता है, कंपनी रिजल्ट अच्छी देती है स्टॉक बढ़ जाता है। मतलब स्टॉक बढ़ने की बात दूसरी होती है, लेकिन लॉन्गर पीरियड्स ऑफ टाइम में बिना रिजल्ट के स्टॉक बढ़ाना मतलब आपकी गाड़ी ढलान में है और आपका ब्रेक भी फेल है और पेट्रोल भी नहीं है आपकी गाड़ी में, तो इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा है। अब आप समझो कितने देर तक गाड़ी तेज़ स्पीड पे चलेगी। Sir I am watching your program education bridge 24 बोल रहे हैं, लैटविया यूरोप से इनके पास एक करोड़ का पोर्टफोलियो है। जब ये पैसा बचाकर इंडिया में बच-, बनाए थे, जब इंडिया में काम करते थे, अब ये स्टूडेंट वीज़ा पे है, इनकी यूरोपियन गर्लफ्रेंड इनसे शादी करना चाहती है और इनके फैमिली बोलती है वापस आ जाओ India. European lifestyle, free health care, education will actually save me a lot if I marry here and settle even with normal pay job here. What do you think I should do? Of course Europe पे settle होना, अभी लोग मुझे जूते चप्पल मारेंगे कि मैं अपने भारत वालों को बाहर सेटल होने बोल रहा हूँ, लेकिन मैं आपका जो क्वेश्चन है मैं उसको एड्रेस कर रहा हूँ। फ्री हेल्थ केयर, लाइफस्टाइल बहुत अच्छी है, एजुकेशन फ्री है, और अगर आप किसी ढंग से लैटविया या आप स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ की तरफ उधर अगर चले जाएं तो लाइफ, क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत अच्छी है। हवा आप देखेंगे अच्छा है। यहाँ पे तो आप जैसे मुंबई में आप वॉक करने निकलते हैं अगर, तो पाँच दस मिनट में तो इतना आदमी बेचारा थक जाता है, पसीना आता है कि आदमी बोलता है ठीक है यार, आपको एक लगता है प्रोसेस है कि करना है तो करना है। You don't enjoy walking in these conditions, but वो जो क्लाइमेट है यूरोप का, अमेरिका का, वहाँ पे यू एंजॉय वॉकिंग. आप सात आठ दस किलोमीटर पैदल चल लेते हो, आपको मज़ा आता है, आप चलते रहते हो, देखते रहते हो, घूमते रहते हो। बट यूरोप में भी जो सदर्न यूरोप है, जैसे स्पेन हुआ, पोर्चुगल हुआ, इटली हुआ, वहाँ थोड़ा सा क्लाइमेट थोड़ा टफ है। बट जिस एरिया की आप बात कर रहे हो, थोड़ा मिडिल लेवल यूरोप या ऊपर नॉर्दर्न यूरोप, वो एरियाज़ बहुत अच्छे हैं। तो आप मतलब आपकी फैमिली तो obviously they would not like my suggestion, but मैं तो बोलूँगा कि यूरोप में सेटल हो सकते हो तो अच्छी बात रहेगी। बट हाँ, अगर आप उनसे शादी करेंगे तो ऑब्वियसली आपको तो सेटलमेंट बहुत ईजी हो जाएगा, बिकॉज आपका सिटीजनशिप मिल जाएगा इमीडिएटली वहाँ पे। और उसके बाद ये बोल रहे हैं what do you think I should do. मैंने तो बता दिया भाई क्या करना चाहिए आपको, आगे आप देखिए कैसे कर सकते हो। I love your videos and translate that to my girlfriend too, she also asks me every day what I learn today. तो भाई आज वाला आप लेसन बता देना अपनी गर्लफ्रेंड को, वो खुश हो जाएंगी सुनकर कि भाई आज का लेसन ये है कि अगर आप सेटल हो सकते हैं यूरोप में तो क्वालिटी ऑफ लाइफ बेटर होगी। और अगर बा-, बात होती है कि आप अपने पेरेंट्स को भी वहाँ बुला लो इफ़ दैट इज़ पॉसिबल, तो नथिंग लाइक इट. बट अगर उनको नहीं बुला पाते हो तो फिर आना जाना एक बात याद रखना, जो अब अगर आप बाहर सेटल हो गए ना तो आपकी जो कमिंग जनरेशन होगी उनका इंडिया से तार कट जाएगा, पूरा कट जाएगा, वो यूरोपियन ही हो जाएंगे, वो हिंदी बोल भी नहीं, एक जनरेशन तो शायद बोल लेगी, कमिंग जनरेशन और नहीं बोल पाएगी, फिर वो पच्चीस पचास सौ दो सौ तीन सौ साल तक फिर आप उधर के रह जाओगे। बट अब आपको वो चॉइस देखना है कि आपको अपने आगे उस पीढ़ी की चिंता करनी है जो अभी तक आया ही नहीं है और जो आपको देखा ही नहीं है और जिसको आप जानते नहीं हो, कि आपको अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ देखनी है। बहुत टफ गेम है दोनों के बीच में चूज़ करने को। लॉजिकली मुझे कोई बोले मैं क्यों नहीं स्विच कर रहा हूँ, बिकॉज इस एक लाइफ का टाइम होता है, आपकी ज़िंदगी स्टार्ट हो रही है, आप स्विच कर सकते हो। हमारी ज़िंदगी almost half of it, more than half of it is through. अब हम क्या करेंगे स्विच विच करके इधर उधर, तो जो चल रहा है सो चल रहा है। बट हाँ, ये बहुत अच्छा रहेगा अगर आप वहाँ सेटल हो पाए बड़े आराम से, तो बहुत अच्छा रहेगा। एनीवे, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं जी G S T P S T बोल रहे हैं, क्या नाम है भाई, G S T P S T बोल रहे हैं कि मेरी नाम जा, जासविन सेठी है, मेरी वाइफ आपकी पी एम एस की सब्सक्राइबर है, मैंने कैनेडियन सिटीज़नशिप लिया अभी, पैंतीस साल उम्र है मेरी, मैं इंडिया आना चाहता हूँ, मैं सी ए है, कैनेडियन सी पी ए किया हुआ हूँ, बिग फोर में काम किया हूँ मैं, मिडिल लेवल मैनेजमेंट में मैंने जॉब भी किया है। मैंने फिगर आउट कर लिया कि ईजी है मेरे को आई I am based admission लेने में, दस percent quota for foreign nationals वो फिल अप नहीं होता है तो मैं आई I am में एडमिशन ले सकता हूँ। लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि अगर मैं एम बी ए करूँ अभी टॉप थ्री आई I am से मिले कि just continue with my tax career. Depend करता है आप लाइफ में करना क्या चाहते हो। अगर आप दो साल आई I am में टॉप थ्री में चला जाता है तो नथिंग लाइक इट, आपकी लाइफ टेक ऑफ कर जाएगी। नहीं तो ज़िंदगी भर जो हम बोलते हैं चूहे की दौड़ में रहोगे, इंग्लिश में बोलेंगे तो रैट रेस में रहोगे। ये बात ऐसे ही समझनी पड़ेगी आपको, इसके अलावा कुछ है नहीं। बट अगर थर्टी फाइव ईयर्स की एज पे अगर आपको तो मुझे अगर कोई बोले थर्टी फाइव ईयर्स की एज पे, ऑफकोर्स जब पहले हुआ था तो मैं डिसाइड करता कि मेरा इक्विटी पोर्टफोलियो कितना बड़ा है। अगर मेरा इक्विटी पोर्टफोलियो बहुत बड़ा और मुझे लगता है कि अगले दो साल में मेरे को इतना कैश मिल जाएगा, मार्केट डाउन होगा, मतलब पैसा तो यार इक्विटी सही बनेगा तो यही कर लेंगे। बट हाँ, अगर आपको इक्विटी पोर्टफोलियो पे उतना ट्रस्ट नहीं है, अगर आपको लगता है नहीं मुझे काम भी करना है, मुझे ये भी करना है, तो ऑब्वियसली फिर आपको I am top three I am से आप any day it's good enough. मतलब मुझे लगता है कि दो साल का आपको ज़रूर सैलरी का लॉस होगा जो आप अपनी एग्जिस्टिंग बिजनेस में भी कमा रहे हो, बट uh, मुझे लगता है ये आप देख सकते हैं। एनीवे, वॉइस ऑफ पीपल बोल रहे हैं, सर आपका भी दिल दिमाग और खून में हर समय शेयर मार्केट घुसा रहता है, एक इन्वेस्टर अपने को इस चीज़ से कैसे शांत कर रखे? नहीं शांत करना है वॉइस ऑफ पीपल जी, नहीं शांत करना है, क्योंकि पैशन वही होता है कि दिमाग में आपको स्टॉक मार्केट ही रहना चाहिए। अगर आप कहीं पार्टी में गए हैं जब बीस आदमी हैं और आप देख रहे हैं कि आप उन्हीं लोगों के साथ खड़े हुए हैं जो स्टॉक मार्केट की बात करते हैं, मतलब आप पैशनेट हैं। अगर आप उन लोगों के साथ खड़े हुए हैं जो स्टॉक मार्केट की नहीं, नई बॉलीवुड मूवी की बात कर रहे हैं, तो आप स्टॉक मार्केट के तो हो लेकिन पैशनेट नहीं हो। अगर आप उन लोगों के साथ बात कर रहे हैं जो पॉलिटिक्स के बारे में बात कर रहे हैं, तो भी आप स्टॉक मार्केट के हो लेकिन उतने पैशनेट नहीं हो। You have to start looking for people जो एक नेचुरल दोस्ती होती है स्टॉक मार्केट वालों की, नेचुरल दोस्ती होती है। कोई स्टॉक मार्केट वाला, कोई स्टॉक मार्केट वाला, क्या लगता है? पहला क्वेश्चन यही होता है, क्या लगता है बाज़ार, क्या लगता है, सीधी सी बात, और वहीं से स्टार्ट हो जाती है बात। तो डिपेंड करता है कि आपका पैशन कितना है, बट अगर आप बहुत पैशनेट हो तो आई थिंक ये ऐसा नॉर्मल चीज़ है। Sir cash on balance sheet और आरओई में क्या रिलेशनशिप है? कैश ऑन बैलेंस शीट और आरओई में आ, ऐसा रिलेशनशिप है, आप समझें राहु और केतु जैसा। अगर कैश ऑन बैलेंस शीट ज़्यादा होगा तो आरओई कम हो जाएगा, अगर कैश ऑन बैलेंस शीट कम होगा तो आरओई ज़्यादा हो जाएगा। Cash on balance sheet minus होगा, मतलब आप बैंक से लोन लेके रखोगे तो आरओई और ज़्यादा हो जाएगा। तो जो कंपनी आपको लगती है अरे यार इसमें तो कैश ऑन बैलेंस शीट 300 करोड़ रुपया है, एक मिनट रुको, इसका मतलब कि उसका आरओई कम होगा। अरे भाई कंपनी के पास बिजनेस के इतने अच्छे प्रॉस्पेक्ट्स थे तो ये 300 करोड़ रुपया बैलेंस शीट में क्यों रखा हुआ है? इसको कोई धंधे में लगाना था, बिजनेस करना था, फैक्ट्री खोलनी थी। तो इसीलिए कैश ऑन बैलेंस शीट और रिटर्न ऑन इक्विटी दोनों का रिश्तेदारी अगर आप निकालने जाएंगे तो वो आप एक बात समझे, राहु और केतु जैसा हो गया। और ये राहु और केतु इसलिए बोलते हैं क्योंकि एक इधर तो दूसरा उधर। नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं। सर रोहित शर्मा भी अपना marriage ring, purse, laptop lost किया था, यहाँ तक कि टॉस में भी ज़्यादातर कॉल करना भूल जाता है। रोहित शर्मा ब्रिलियंट आदमी है, मतलब इतना ब्रिलियंट तो मैंने किसी को देखा ही नहीं कि बॉलर के हाथ से बॉल नहीं निकलती और रोहित शर्मा पहले ही फ्रंट फुट पे आ जाता है सोच करके इसको मेरे को पुल करके मारना है स्क्वायर लेग के ऊपर से छक्का के लिए। तो वो जो इतना कम रिएक्शन टाइम में अगर आप वैसा खेल सकते हो तो ऑब्वियसली ब्रिलियंट है। और ब्रिलियंट है तो आपने ये बात जो बोला सो सही है। और ये पीछे भी मैंने सुना था, एक म्यूज़िक डायरेक्टर अभी भी है वो, प्रीतम नाम है उनका, I am not sure whether it is correct और नॉट, तो सुनी सुनाई बात है तो उसको वैसे ही लेना आप। तो बोले एक बार प्रीतम को किसी ने बोला कि शादी में जाना है, बोला हाँ हाँ मुझे भी जाना है, मुझे भी जाना है। तो उसके घर में आया तो पहुँच गए शादी में वो, तो शादी में पहुँच गए तो बाहर निकले, बाहर निकल के वो उसके हाथ में गाड़ी की चाबी और गाड़ी ढूंढ रहा है चारों तरफ, गाड़ी ढूंढ रहा है चारों तरफ की गाड़ी कहाँ गई, गाड़ी कहाँ गई, मेरी गाड़ी कहाँ गई। फिर वो बोल रहा है मेरी गाड़ी तो चोरी हो गई। पुलिस स्टेशन गया, चोरी का डायरी लिखवा दिया कि यार मेरी गाड़ी तो चोरी हो गई। अब जब गाड़ी चोरी हो गई, जब बात हो गई तो वापस जब घर आया, घर फ़ोन किया कि गाड़ी चोरी हो गई, तो घर से पता चला गाड़ी चोरी नहीं हुई, गाड़ी तो गराज में खड़ी है। एक्चुअली जो उसके घर आया था उसी के साथ वो शादी अटेंड करने चला गया और हाथ में चाबी पड़ी थी और उसे लगा कि गाड़ी चोरी हो गई। तो ब्रिलियंट लोगों के साथ बीमारी होती है, प्रॉब्लम होता है। अल्बर्ट आइंस्टाइन को अगर आप देखेंगे उनके बाल आपको ऐसे वैसे नज़र आते हैं और सुना ये जाता है, ऑफकोर्स मैं तो कभी मिला नहीं उनसे, मिलता तो ज़रूर पूछ लेता, बोलते हैं कि वो बोलते थे what a waste of time, बाल कौन काटेगा, तो ठीक है जैसा चल रहा है सो चल रहा है। अब I don't know whether it's right और रॉन्ग, ना प्रीतम की स्टोरी ना अल्बर्ट आइंस्टाइन की स्टोरी, बट दोनों बहुत ही रिलायबल जगह से पता चला है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि जो एक्स्ट्रॉर्डिनरीली ब्रिलियंट होगा ना वो बहुत बार ये करेगा, कभी छोड़ देगा, कभी गुम जाएगा उसका, कभी छुट जाएगा, हर वक्त टेंशन में रहेगा, हर वक्त कहीं और रहेगा, तो दिमाग उसका कहीं, बिकॉज उसका दिमाग ही कहीं और फोकस्ड है। तो ये वाली बात होती है। और ऐसे ही आपको रहना है। अगर आपको बहुत जेन्युइनली कुछ काम कर रहे हो, अगर आपका कहीं वॉलेट छूट गया जिसमें हज़ार रुपया हो, तो वहाँ समझ लो कि आप ब्रिलियंट हो। लेकिन ऐसा नहीं हो कि जानबूझ के छोड़ दिया दिखाने को लोगों को ब्रिलियंट हो, बट वो अपने आप नेचुरल छूटेगा वो चीज़, कोई ना कोई छूट गई, मिल गई तो ठीक है, चलता है सब, क्या है इसमें। बसंत सर, मैं आपका स्मॉल कैप फोकस्ड का सब्सक्राइबर हूँ, ऑस्ट्रेलिया से हूँ, BM focus small cap Smallcase है मेरे पास, मैं 26 साल का हूँ, मैंने यूएस में इन्वेस्ट किया है। क्या एडवाइजेबल है कि एसआईपी करूँ US mega cap tech stocks में लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से? राहुल वकील बोल, Rahul, one thing is for sure, America में मुझे लगता है SIP doesn't work because American markets interest rate के साथ बहुत ऊंचा नीचा करते हैं। हाँ, अब क्योंकि हम फॉलिंग इंटरेस्ट रेट एनवायरनमेंट में घुस रहे हैं, मुझे लगता है कि यूएस में जो पैसा लगाना है नेक्स्ट तीन चार छः महीने में आपको लगा देना चाहिए। डिपेंडिंग आप मेगा कैप टेक स्टॉक्स बोल रहे हो तो मुझे लगता है आपको मेटा, माइक्रोसॉफ्ट ऐसे टाइप कंपनीज आपको इंटरेस्ट करती होगी, तो वो सब टाइप में अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हो। बट ये सब टाइप की कंपनीज में आप एसआईपी भी करेंगे तो भी अच्छा रिटर्न बनेगा, बिकॉज जितना वॉलेटाइल होगा स्टॉक उतना ज़्यादा आपका रिटर्न बनेगा एसआईपी में। तो मुझे लगता है कि आपकी आइडिया सही है, आप करेंगे तो बढ़िया रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। हाँ सर, मेरा नाम उबैद है, यूपी से, मैं 25 साल का हूँ, अनमैरिड हूँ। मेरा क्वेश्चन है कि मैं 50 लाख रुपया एक BM focus small cap Smallcase में डालूँ 4-5 साल के लिए और मुझे 2 करोड़ बनाना है और मेरा टोटल नेटवर्थ 5 करोड़ 70 लाख रुपया है, इनकम है, नो होम लोन है। भाई 25 साल में आपने 5 करोड़ 70 लाख कहाँ से बना लिए, ये मुझे समझ नहीं आ रहा है। बट चलो आई एज्यूम कि आपके फैमिली से आपको इनहेरिटेंस में मिला होगा ये सब पैसा। बट uh, मुझे लगता है कि हाँ, अगर आपको BM focus small cap Smallcase में 50 लाख रुपया डालना है वन गो, और आपके पास बहुत एक्स्ट्रा uh, कैपिटल भी है, this is just ten percent of what you have, तो आप डाल सकते हैं। और उसके बाद मार्केट घटेगा तो और डालो, लेकिन मार्केट घटेगा तो डर के पीछे नहीं भागना है, आपको डालना है। अगर आप पैसा नहीं डालोगे बाज़ार घटेगा तो, चाहे फोकस स्मॉल कैप हो हमारा या पीएमएस हो या कुछ भी हो, या आप खुद भी डायरेक्ट इक्विटी इन्वेस्टिंग कर रहे हो, मार्केट घटेगा तो और डालना है, डरना नहीं है, क्योंकि मार्केट घटेगा तो सब डराएंगे। पहला डर मार्केट घटने पे आजकल अगर जियोपॉलिटिक्स है ये होता है कि अब देखना ईरान जो है वो इसराइल के ऊपर न्यूक्लियर अटैक कर देगा, अभी ऐसे डराना शुरू होगा। एक हमारा टीवी चैनल है, वो बेचारा 3 साल से ट्राई कर रहा है कि चलो यार अब तो न्यूक्लियर वॉर करा दे, अब तो न्यूक्लियर वॉर करा दे। मतलब मैं पूछना चाहता हूँ उनसे, भाई न्यूक्लियर वॉर होगा तो तुम लोग क्या करोगे? तुम लोग जो सबको उकसा रहे हो सारे दिन बैठ कर सुबह से शाम, बट उनका काम ही यही है, आप जब भी खोलेंगे चैनल को यही वो लड़ाते रहते हैं, अब तो न्यूक्लियर वॉर करा दे। वैसे ये सब चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी कि जब नेगेटिव न्यूज़ आती है तो भाव बहुत अच्छा होते हैं और उसी वक्त आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। एनीवे नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
Sir not only people watching from all over the world, हम सेलर हैं, हम नाविक लोग हैं जो आपका वीडियो देखते हैं, सात समुंदर पार से भी थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है बट जमा लेते हैं। सचिन जी बोल रहे हैं। सचिन मुझे पता है बहुत मर्चेंट नेवी के लोग आते हैं हमसे BM Meets से मिलने, तो ये बताते ज़रूर हैं कि हम वेट करते हैं, अगर हम कहीं पे पहुँचे, कोई कोस्ट में पहुँचे तो वहाँ हमको वाईफाई मिलता है, वाईफाई से हम पूरा डाउनलोड करते हैं आपका वीडियो और उसके बाद आराम से देखते हैं धीरे धीरे करके। तो ये बहुत बड़ी मज़ेदार बात है, बिकॉज मुझे पता है कि लोग जब ये इंटरनेट नहीं मिलता और आपको कोई इंटरनेट रिलेटेड चीज़ कर, का दरकार पड़ती है तो उसमें बड़ी बेसब्री होती है। अगर आपकी इंटरनेशनल फ़्लाइट और फ़्लाइट टेक ऑफ की और आपका इन फ्लाइट इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं बनती है तो आपको बड़ा फ्रस्ट्रेटिंग लगता है। आप पूछते हैं बार बार कब पढ़, कब मिलेगा, कब मिलेगा। और कई बार क्या होती है, जो एयर होस्टेस आपको कहानियाँ बताती है कि अभी हम ईरान के ऊपर से चल रहे हैं ना, इसीलिए इंटरनेट एक बार बंद हो गया। What does Iran got to do with internet, मुझे आज तक समझ नहीं आया। बट हाँ, आप तीस हज़ार फीट ऊपर हैं, अब इंटरनेट बंद हो गया क्योंकि ईरान के ऊपर से चल रहे हैं। तो ये सब चीज़ें बात होती है। बट इंटरनेट नहीं होना आज की दुनिया में, मतलब ऐसा होता है कि कोई पेस मेकर किसी के हार्ट से निकाल लिया, जो पुराने ज़माने में लोग पेस मेकर लगाते थे, वैसा होता है कि आपको एकदम लगता है यार बिना इंटरनेट कैसे होगा, not just for watching videos but for so many other things. Anyway sir, do you read the Economist magazine? Parth Bhatt बोल रहे हैं, नहीं यार नहीं पढ़ते सब। uh, जो ट्विटर विटर पे न्यूज़ आ गई मुझे लगता है वो काफ़ी uh, होती है, और इधर उधर मैगजीन पढ़ के फिर क्या करेंगे। Sir if anything the Americans are actually more gullible, user बोल रहे हैं। गलिबल मतलब जो जल्दी से विश्वास कर लें, शायद हो सकता होगा, बट एक बात पक्की है, मतलब मैं आपको एक्सपीरियंस से भी बोलता हूँ, अमेरिकन्स फर्स्ट स्ट्रोक में आपकी बात ट्रस्ट कर लेंगे, और वो ट्रस्ट कर देखने का, उनका चेक करने का बड़ा अपना स्टाइल होता है। You have to see eye to eye, मतलब वो देखेंगे आप आँख, उनके आँख में आँख डाल के बता रहे हो कि नहीं बता रहे हो। दूसरी चीज़ जो होती है अमेरिकन्स में, सेकंड टाइम अगर उसको पता चला कि आपने गड़बड़ किया, फिर तो ज़िंदगी भर के लिए आप राइट ऑफ हो गए। एक बार मुझे याद है सैन फ्रांसिस्को ओल्ड टाउन में, मैं शायद पीछे बताया भी था, वो गाड़ी लेकर हम घूम रहे थे पूरा, हमने सिएटल से नीचे तक लाए थे हम गाड़ी को, लॉस एंजलिस तक चलाकर पूरा वेस्ट कोस्ट में। तो मुझे पता नहीं चला, मैं वन वे में घुस गया, वन साइड से, वन साइड से घुस गया तो वन वे में, तो दूसरे साइड से पुलिस ऑफिसर ने मुझे अंग्रेज़ी में बोला where do you think you are going. तो मैं समझ गया कि कोई झमेला है, क्योंकि जब आप वन वे में घुसते हो और आप गाड़ी चलाए हो, आपको पता चल जाता है दो सेकंड के बाद कि अरे वन वे है। तो फर्स्ट चीज़ आप सोचते हो मैं बैक करूँ कि मार के एक्सीलेटर सीधा निकल जाऊँ एक साथ और कहीं पे लेफ्ट राइट ले लूँ। तो मैं उसको सीधा बोला I am a tourist, I don't know the ways. तो बोला okay don't worry don't worry, go go move move move, सीधी सी बात। लेकिन अगर वो अगले बार आपको देख ले कोई वापस वही धंधा करते हुए, तो आपको पकड़ के अंदर करेगा। बट ये इस कॉन्टेक्स्ट में इन्होंने बोला अमेरिकन आर गलिबल, कि यहाँ से जो फ़ोन कर करके हम फ्रॉड करते हैं और लोगों को पकड़ते हैं और उनको जेल में डालते हैं, मतलब उनका पैसा जो है वो निकालते हैं और उन लोगों को जेल नहीं पड़ती है, इसीलिए वो इतना फ़ोन करते हैं। और फ्रॉड रिलेटेड जो हमने दो दिन पहले वीडियो किया था पंद्रह अगस्त को, उस कॉन्टेक्स्ट में इन्होंने बोला। और गलेबल इसलिए होता है बिकॉज जिस देश में आपको पता है कि अगर कोई सामने वाला चोरी कर रहा है, वो पकड़ा गया तो जेल जाएगा, तो you give him the benefit of doubt, you assume कि यार ठीक है गड़बड़ नहीं कर रहा होगा, बिकॉज इसको भी तो अपना चंद्रमा देखना पड़ेगा अगर पकड़ा गया तो। लेकिन हमारे यहाँ पे अगर आप देखेंगे, इंडिया में देखेंगे, जो गड़बड़ काम करता है उसको मालूम है कि यार पकड़े जाएंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा, सभी कुछ चलता है यहाँ पे। तो वो एक जो आदमी को चलता है एटीट्यूड आ जाता है, वो उस कारण वो और गड़बड़ काम करता है, वो वाली प्रॉब्लम होती है। Sir please talk about why cutting losses are important and, अच्छा ये तो बाद में कर लेंगे, चलो हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। सर आपको क्या लगता है ये सिस्को सिस्टम ने सेवन परसेंट जॉब काटा है, करीब छः हज़ार जॉब, इससे सेकंड मेजर ले ऑफ है टू दो हज़ार चौबीस में और स्टॉक ऊपर हुआ, ऐसा क्यों? देखो एक बात समझो, सिस्को ने बोला है कि जो भी इनका जो नया सिस्टम बैठा है, जो एआई रिलेटेड ये काम कर रहे हैं, उसमें इनको प्रोडक्टिविटी एनहांसमेंट मिलेगा और इसीलिए शायद इन्होंने जॉब काटा है। ये पक्का नहीं है जॉब क्यों काटा है, मंदी के लिए काटा है कि इसलिए काटा है कि ये एआई रिलेटेड काम करेंगे ज़्यादा और उसका उस कारण इसका प्रोडक्टिविटी एनहांसमेंट मिल रहा है, इसीलिए जॉब काटा है, that no one knows. But एक बात आपको समझ के चलनी पड़ेगी, ये होएगा, आप जैसे जैसे एआई बढ़ेगा, जैसे जैसे आप देखेंगे कि ये सब चीज़ें आगे बढ़ती है, आपको पता चलेगा लोगों की जॉब्स जो है वो और ज़ोर से जा रही है। सर अभी का इन्फ्लेशन ग्यारह परसेंट है, रिजर्व बैंक गलत है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है ये कैसे थ्री पॉइंट फाइव फोर बोला गया है। शेट्टी जी का क्वेश्चन है, शेट्टी जी ये ग्यारह परसेंट भी मुझे पता नहीं, बट थ्री पॉइंट फाइव फोर तो कहीं से नहीं है इन्फ्लेशन। अगर आप देखेंगे तो इन्फ्लेशन का अगर आप नॉर्मल हिसाब देखेंगे, जो हिसाब से भिंडी टमाटर प्याज घर में आते हैं, वो आपका दिमाग ख़राब हो जाएगा क्या हिसाब से खर्चा पड़ रहा है। मतलब आ, एक बात होती है कि you might not look at the prices because you can afford to buy everything and pay for everything, लेकिन दूसरी बात होती है कि हर एक आदमी ऐसा नहीं होता है आज के ज़माने में जो फ़र्क ही नहीं पड़ता हो जिसको सब्जियों के दाम से। तो इसलिए मुझे लगता है ये इन्फ्लेशन वाला जो फैक्टर है ये समझ के चलना पड़ेगा कि इन्फ्लेशन है कितना एक्चुअली, कितना है किसी को नहीं पता एक्चुअली। ये सब तो हम लोग तर्कबाजी करते हैं, इतना होगा उतना होगा, बट मुझे नहीं पता कि किसी को भी पता है कि इन्फ्लेशन कितना है कि नहीं है। Sir population control R Pachina, good morning sir, insolvency and coffee day, please throw some light how companies go for insolvency, उसके बाद क्या शेयर होल्डर्स का क्या होता है। पराग बोल रहे हैं, पराग मुझे तो लगता है ये एनसीएलटी का जो सिस्टम है इंसॉल्वेंसी का, ये सबसे बड़ा, अब मुझे पता नहीं है तो कोर्ट की बात है तो मैं इसके ऊपर कोई बोलना नहीं पाऊँगा, बट सबसे बड़ा बड़ा मेरे हिसाब से ब्लैक बॉक्स है। ब्लैक बॉक्स के वर्ड में आप कुछ भी डाल दें, क्योंकि बड़े प्यार से बैंकों के ऊपर सारा एनपीए आ जाता है और बड़े आराम से वो बिज़नेस जो है रुपया का माल दस पैसा में किसी को बिक जाता है। एनसीएलटी के ऊपर I don't know whether we can openly talk about that और not, but अगर आप गूगल सर्च करेंगे उसके ऊपर बहुत व्यूज़ मिले हैं कि ये जो प्रोसेस है this by itself is faulty. क्योंकि आपको क्या होता है, कोई अगर कंपनी है जिसके ऊपर हज़ार करोड़ का लोन है, वो एनसीएलटी में जाती है, एनसीएलटी उसको हेयर कट कराती है, बैंकों को हेयर कट नहीं, मैं तो उसको मुंडन बोलता हूँ, पूरा मुंडन कर-, कराती है सफ़ा चट, और सौ करोड़ में वो माल बिक जाता है किसी को। तो हज़ार करोड़ का एसेट आपको सौ करोड़ में मिलता है और नौ सौ करोड़ रुपया जो है वो सारे बैंक्स को अपने बैलेंस शीट पे लॉस लेना पड़ता है। तो मुझे लगता है ये सिस्टम जो है, पहले वाला सिस्टम भी प्रॉब्लमेटिक था बिकॉज रिकवरी नहीं होती थी बैंक्स की, अब वाला सिस्टम जो है वो लीगलाइज्ड हो गया है कि बैंकों को राइट ऑफ करना, मतलब बिकॉज कोर्ट ऑफ लॉ से होकर आया, कोई क्वेश्चन भी नहीं उठा सकता है। तो ये वाली बात होती है। प्रभजोत सिंह का क्वेश्चन है, कुछ महीना पहले आप लोग बोल रहे थे कि रिसेशन आएगा अमेरिका में, फर्स्ट साइन है सेल ऑफ रेड लिपस्टिक बढ़ा था जो रियली इंटरेस्टिंग एंड वियर्ड था। Could you share some more fundas for Indian market? Prabhjot Singh, Indian market में ये सब है नहीं, लिपस्टिक लिपस्टिक का होता है फंडा, बट यूएस मार्केट में बहुत है, क्योंकि इंडियन मार्केट में तो जो लिपस्टिक लिपस्टिक यूज़ करते हैं, जो ये सब प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, वो बहुत ही small part of the entire population है, तो उसको लेकर आप ट्रेंड नहीं बना सकते। बट आज से पच्चीस साल बाद ये लिपस्टिक वाली थ्योरी, ये हेमलाइन वाली थ्योरी, ये अंडरवेयर वाली theory still works in Indian markets, but not so much जैसी अमेरिका में चलती है, बिकॉज अमेरिका ये सारी थ्योरीज के लिए पायनियर है दुनिया भर में। अमेरिका सिखाता है दुनिया को भी कैसे कैसे एनालाइज करना, और इतने सारे बुद्धिजीव जब लग जाते हैं कोई भी चीज़ को एनालाइज करने में तो कुछ ना कुछ निकाल के ही वो छोड़ते हैं। सर, हिंडनबर्ग का शॉर्ट पोजीशन सितंबर और नवंबर तक का है, तो डू यू थिंक कि ये planning for more such kind of news, what do you think? Ravi Mitta बोल रहे हैं। हाँ, ये बात तो है कि वो, आ, इमीडिएट शॉर्ट पोजीशन नहीं है, सितंबर नवंबर है। मे बी वो स्टेट इलेक्शन का प्लान कर रहे होंगे कि स्टेट इलेक्शन के बाद वो एक और कोई प्रॉब्लम होगी, पॉलिटिक्स में प्रॉब्लम होगी, प्रेशर होगा गवर्नमेंट के ऊपर। I don't know Hindenburg वाले क्या सोचे होंगे, बट हाँ ये बात पक्की है कि उनका जो शॉर्ट पोजीशन है वो लंबा शॉर्ट पोजीशन है, तो obviously they have been planning for something more और क्या होगा। बट फॉर द मोमेंट मुझे लगता है हमारा मार्केट सॉर्टेड है, हम लोग को फ़र्क नहीं पड़ता हिंडनबर्ग का, we have passed that at least what it appears for now. But हाँ, नए न्यूज़ फ्लो आएगी तो उसके बाद देखेंगे हम कैसे आगे चलते हैं। यहीं तक रखते हैं, फिर मुलाकात होगी आपसे कल सुबह, तब तक के लिए थैंक यू।